अम स्वामी जी कर अनुलों मिलूम करो सब या कपाल बादी करो जब मैं यहां आई तो मुझे PGI चेंडिगर ने बिल्कुल जवाब दे दिया था वो कहते थे कि आपकी किड्नी ट्रांस्प्लांट होगी इसके अलाबा हमारे पास कोई सोलूशन नहीं है आपके किड्नी इतनी ज़्यादा खराब हो चुकी है नाम क्या है मेरा नाम कूनम है और जब मैं यहां आई थी मुझे बहुत ज़्यादा वॉमिट हो रही थी कुछ भी नहीं खाया था मैंने एक हफते से और जब मैं यहां आई मैंने खाना खाया और वो अमरित की तरह मेरे अंदर रहा और मैं बता नहीं सकती मेरा इतना ज़्यादा बड़ा एक्स्किरियंस है और मेरी किड्नी की रिपोर्ट अब वो कले मेरा क्रेटी नाइन 6 था 5.33 और अब मेरा क्रेटी नाइन 3 है लो मैंने कहता कि मैं 100 में से 100 को बचा लोगा लेकिन 100 में से करीब 99 को मैं बचा सकता हूँ किड्नी के रोगियों को किड्नी फेलियर होने मैं सच में बहुत बहुत ज़्यादा शुकर गुजार हूँ स्वामी जी आपकी और मेरे मामा जी ने मुझे यहाँ बेजा था उन्होंने अपना शुगर ठीक किया यहाँ पे और मैं सच में बापको बता नहीं सकती आपने दो बच्चों की मा को उनके बच्चों से उनकी मा को छेनने से बचा लिया तो दो बच्चों की माँ तो खुदी बच्ची निसे लग रही है मैं तीस साल की हूँ, थटी, थटी यर्स इसको लगता था कि मैं मर्द होगी तो मेरे बच्चों का था सच में, मुझे ऐसे ही लगता था जो बच्चे छोटे होते हैं तो उनको देख करके फिर माँ अपनी बीमारी और बच्चों को देख के और उसको पीडा होते हैं कि इनको कोन संभालेगा मेरे बाद और ये ऐसी बीमारी हैं, लिवर फेलियर, कि ने फेलियर, आदमी मर जाता है अब बेटा इसको छोड़ना निए अभी तीन से इसको एक पर लाना है कितनी दिन भी हैं आपी आज वापिस जाना है एक महिना हो गया मुझे यह लेकिन बेटा अब इसको एक दो मेना घर पे भी ऐसे करना जैसे छे से तीन पर आया है तीन से एक पर भी आ जाएगा